Hello everyone, welcome to my channel Academy. This is Himanshu. आज के इस वीडियो लेक्चर में बात करने वाले हैं pharmaceutical medical device bureau of India. जी हाँ, PMBI। यहाँ पे वैकेंसी आई है जिसमें कि B pharm M pharm candidate जो है वो एलिजिबल है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं। इसके बारे में डिटेल में डिस्कस करेंगे और जैसे कि आप जानते हैं फार्मा रिगार्डिंग जितने भी आपकी नोटिफिकेशन अपडेट आती है, वैकेंसी रिगार्डिंग सारी सब कुछ अपडेट मिलती है आपको हमारे चैनल पर Amar Sayar Academy. अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब करना ना भूलें। बात कर रहे हैं आज की वैकेंसी के बारे में, जैसे कि आप देख पा रहे हैं पीएमआई यानी कि PMBI यानी कि pharmaceutical medical device bureau of India, प्रधानमंत्री जन औषधि परियोजना के तहत ये आता है। यहाँ पे फार्मा रिगार्डिंग कुछ वैकेंसी आई है, इसके बारे में बात करेंगे। ये इसकी Official Website है और आप यहाँ पे करियर्स में पहला ही पॉइंट रिक्वायरमेंट में जैसे ही क्लिक करेंगे तो कुछ ऐसा इंटरफेस आपके सामने खुला हुआ नजर आएगा जिसमें कि ये रिक्वायरमेंट है। देखिए, requirement of various post PMBI on contract basis. यहाँ पे आप देख पा रहे हैं ये वैकेंसी के रिगार्डिंग सारे डिटेल। जी हाँ, ये वैकेंसी जो है यहाँ पे इनिशियली थ्री इयर्स के लिए है। आप देख पा रहे हैं PMBI invites application from eligible candidate following post contractual basis on the period of three year, तीन साल के लिए है और extendable subject to satisfied performance. अगर आपकी परफॉर्मेंस अच्छी रहती है तो इसको एक्सटेंड कर लिया जाएगा। बात कर रहे हैं, देखिए बहुत सारी वैकेंसी है, manager, deputy manager, assistant manager, senior executive, इन सब के बारे में डिटेल में बात करेंगे। क्या क्या वैकेंसी है यहाँ पे आप नंबर जो है वो देख पा रहे हैं। सबसे पहले मैं इनिशियली स्टार्ट करूंगा शुरुआत से, मैनेजर वाली पोस्ट से, उस नीचे नीचे हम जाते जाएंगे जिसमें कि जिस जिसमें pharma regarding vacancy candidate eligible है उसके बारे में बात करेंगे। पहला है मैनेजर की पोस्ट है। जी हाँ, ये सीनियर लेवल की पोस्ट है। चालीस, फोर्टी ईयर्स इसकी एज लिमिट है। Qualification B pharma, BSc biotech, preference will be giving to M pharma candidate को दी जाएगी। इससे ही पता चल रहा है एम फार्मा वालों को प्रेफरेंस दी जाएगी क्योंकि यहाँ पे एक्सपीरियंस जो है वो आठ साल का मांग रहे हैं। किसमें मांग रहे हैं? प्रोक्योरमेंट परचेज डिपार्टमेंट में अगर आप रह चुके हैं किसी भी गवर्नमेंट के इंस्टीट्यूशन में या फिर किसी भी प्राइवेट इंस्टीट्यूट में तो आपको प्रेफरेंस दी जाएगी। सैलरी कितनी है? देखिए साठ हजार पर मंथ है। अलाउंस आपको आठ हजार मिलेगा, टेलीफोनिक अलाउंस आपको दो हजार मिलेगा, लगभग देखिए सत्तर हजार तक आपका रह जाएगा। बाकी सारी फैसिलिटी जो है आपको क्या क्या मिलेगी वो सारा आपको यहाँ पे लिखा हुआ है। प्लेस ऑफ पोस्टिंग आपकी कितनी है? दिल्ली एनसीआर में आपका प्लेस ऑफ पोस्टिंग रहेगा। और जॉब डिस्क्रिप्शन मतलब बेसिकली है क्या ये, इसमें किस हिसाब से आपको काम करने का, तो देखिए preparation of tender document, obtain specification requirement, quality, tender पर क्या क्या डॉक्यूमेंटेशन रहेगा, ensure the rules and ready, ये सारा सब कुछ आपका जॉब प्रोफाइल रहेगा। इसके बारे में आप डिटेल में डिस्कस कर सकते हैं, इसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। इनिशियली मैं आपको बताना चाहूंगा कि शुरुआत से हम आगे ऊपर से चलते जाएंगे, नीचे जिस में फार्मा कैंडिडेट एलिजिबल है उसके हिसाब से हम बात करते जाएंगे। और यहाँ पे अप्लाई कैसे करना है और यहाँ पे सिलेक्शन कैसे होगा इसके बारे में भी हम वीडियो के एंड में डिस्कस करेंगे। तो सेकंड पोस्ट देखिए डेप्यूटी मैनेजर, ये भी एक पोस्ट है।
थर्टी फाइव ईयर इसकी एज लिमिट है। Qualification B pharma, preference will be given to M pharma candidate को। M B A pharma equivalent from the reputed institute, इनको भी प्रेफरेंस दी जाएगी। मिनिमम सिक्स ईयर का एक्सपीरियंस यहाँ पे मांग रहे हैं परचेज और प्रोक्योरमेंट डिपार्टमेंट में। फिफ्टी थाउजेंड की सैलरी है, सात हज़ार अलाउंस है और वन थाउजेंड रुपये टेलीफोनिंग का मिलेगा। दिल्ली एनसीआर यहाँ पे पेस्ट पोस्टिंग है और क्या क्या करना है आपको, तो analysis of demand of product procurement, ये सारा जॉब डिस्क्रिप्शन आपका रहने वाला है। नेक्स्ट अगली पोस्ट के बारे में हम बात करते हैं, असिस्टेंट मैनेजर। यहाँ पे भी देखिए एक पोस्ट है, थर्टी टू ईयर एज लिमिट है, बी फार्मा कैंडिडेट यहाँ पे एलिजिबल है और preference will be giving to M pharma candidate. यहाँ पे फोर ईयर का एक्सपीरियंस मांग रहे हैं, फोर्टी थाउजेंड इसकी सैलरी है, सिक्स थाउजेंड अलाउंस है और एक हज़ार रुपये आपको टेलीफोनिक अलाउंस मिलने वाला है। बाकी क्या क्या जॉब डिस्क्रिप्शन रहेगी आप देख पा रहे हैं, दिल्ली एनसीआर की ही ये भी पोस्ट है। नेक्स्ट बात करते हैं यहाँ पे, अब देखिए सारी सीनियर पोस्टें खत्म हो गई है, अब हम बात करते हैं जिसमें कि मिनिमम थ्री से टू ईयर का एक्सपीरियंस रहेगा। सीनियर एग्जीक्यूटिव की पोस्ट है यहाँ पे, तीस साल इसकी एज लिमिट है, बी फार्मा कैंडिडेट एलिजिबल है, preference will be given to M pharma, M B A in pharma and minimum three year का एक्सपीरियंस जो है यहाँ पे मांग रहे हैं। तो देखिए जी हाँ, जो जो कैंडिडेट यहाँ पे परचेज डिपार्टमेंट में एक्सपीरियंस है उनको लिए यहाँ पे बेनिफिशियल है। तीस हज़ार रुपये इसकी मंथली सैलरी है और यहाँ पे सिक्स थाउजेंड आपको अलाउंस मिलेगा और एक हज़ार रुपये टेलीफोनिक अलाउंस है। जॉब डिस्क्रिप्शन जो है वो दिल्ली एनसीआर में है, जॉब डिस्क्रिप्शन आप देख पा रहे हैं। नेक्स्ट एग्जीक्यूटिव की यहाँ पे क्वालिटी कंट्रोल में डिपार्टमेंट में वैकेंसी है जिसमें कि M B pharma candidate eligible है, दो पोस्टों पे है, quality control B pharma, M pharma from will be advantage. देखिए यहाँ पे, यहाँ पे बी फार्म के जितने भी कैंडिडेट है वो यहाँ पे जो है इनकी प्रेफरेंस ज़्यादा बढ़ जाएगी क्योंकि यहाँ पे ज़्यादा कुछ एक्सपीरियंस नहीं मांग रहे हैं, ओनली फॉर वन ईयर का एक्सपीरियंस मांग रहे हैं फार्मा कैंडिडेट को। ठीक है, ट्वेंटी फाइव से पच्चीस हज़ार सैलरी है, पाँच हज़ार अलाउंस है और पाँच सौ रुपये पर मंथ आपको टेलीफोन अलाउंस मिलेगा। दिल्ली एनसीआर की यही पोस्ट है, ठीक है जी। नेक्स्ट तीन साल के लिए कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे बात कर चुके हैं हम। नेक्स्ट और भी देखिए फाइनेंस अकाउंट और अदर डिपार्टमेंट की भी पोस्ट यहाँ पे आ जाती है, बीकॉम वाले कैंडिडेट है। नेक्स्ट हम बात करते हैं सीनियर एग्जीक्यूटिव, यहाँ पे एचआर डिपार्टमेंट से भी ये वैकेंसी है। और नेक्स्ट हम बात करते हैं एचआर सीनियर लीगल, यहाँ पे भी वैकेंसी है। और लास्ट में IT, BCA, BSc वाले कैंडिडेट जो है वो भी यहाँ पे एलिजिबल है। मीडिया में मास कम्युनिकेशन आपकी क्रिया वो, वो वाले सारे एलिजिबल है। तो यह लगभग लगभग फार्मा रिगार्डिंग जितने भी थे वो ऊपर वाली सारी पोस्टें जो है हम डिस्कस कर चुके हैं, उन सब में फार्मा रिगार्डिंग वैकेंसी जो थी। लास्ट में एक और आती है डेप्यूटी मैनेजर सेल्स मार्केटिंग में, इसमें भी बी फार्म कैंडिडेट एलिजिबल है। आप देख पा रहे हैं बी फार्म कैंडिडेट यहाँ पे एलिजिबल है, सिक्स ईयर का एक्सपीरियंस है, फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़। अगर आप मार्केटिंग कर रहे हैं तो आपके लिए ये पोस्ट है जिसमें कि फिफ्टी थाउजेंड रुपये आपकी सैलरी है, सात हज़ार रुपये अलाउंस है और एक हज़ार रुपये मंथली टेलीपोर्टिंग आपको मिलने वाला है। सेल डिस्क्रिप्शन आप देख सकते हैं, सीनियर मार्केटिंग ऑफिसर यहाँ पे भी बी फार्म कैंडिडेट एलिजिबल है, तीन साल का एक्सपीरियंस है और थर्टी थाउजेंड इसकी सैलरी है। नेक्स्ट लास्ट में हम बात करते हैं देखिए मार्केटिंग ऑफिसर के बारे में, तो यहाँ पे भी बी फार्मा कैंडिडेट एलिजिबल है, फोर रिक्वायरमेंट है इसकी और ओनली फॉर वन ईयर का एक्सपीरियंस यहाँ पे मांग रहे हैं। तो यहाँ पे भी आप एक बार देख सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं, सारी लास्ट वैकेंसी खत्म हो चुकी है। लास्ट में यहाँ पे आप देख पा रहे हैं बी फार्म कैंडिडेट एलिजिबल है और minimum only for one year का ही एक्सपीरियंस मांग रहे हैं। तो मुझे लगता है जो भी मार्केटिंग वाले कैंडिडेट हैं वो यहाँ पे एलिजिबल बता रहे हैं। अब बात करते हैं लास्ट में सर ये अप्लाई कैसे फॉर्म, तो देखिए यहाँ पे क्लियरली मेंशन है, ये जो वैकेंसीज है वो प्योरली कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर है। इनिशियली तीन साल के लिए वैकेंसी है और आने वाले टाइम में अगर आपकी परफॉर्मेंस सही होती है तो आपको इसको एक्सटेंड कर लिया जा सकता है। नेक्स्ट बाकी सारी जो भी रिक्वायरमेंट है वो आप इस पीडीएफ से लिंक से पढ़ सकते हैं। इनिशियली लास्ट में मैं आपको बता दूंगा यहाँ पे अप्लाई कैसे करना है। तो देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है थर्टीन नंबर पॉइंट पे, interested eligible candidate can be sent their application on sorry at requirement at the Jan Jan Aushadhi dot government dot in. यहाँ पे आप जो है अपने डॉक्यूमेंट को सेंड कर सकते हैं और अदरवाइज आपको क्या करना है, हार्ड कॉपी में फॉर्म कौन सा भरना है वो भी मैं आपको बताऊंगा। हार्ड कॉपी में अपने जितने भी डॉक्यूमेंट है वो करियर कोरियर करने हैं आपको। C E O P M B I E one eight floor Videocon tower, यहाँ पे आपको न्यू दिल्ली में भेज देना है टिल फोर सेवन ट्वेंटी ट्वेंटी two, यानी कि चार जुलाई इसकी लास्ट डेट है। जी हाँ भैया, याद रखना चार जुलाई इसकी लास्ट डेट है। समझ में आ गई बात। इसके अलावा कुछ कंफ्यूजन है तो ये फ़ोन नंबर दे रखे हैं, यहाँ पे भी आप कॉल करके पूछ सकते हैं, जो भी कैंडिडेट इंटरेस्टेड है भरना चाहते हैं। ठीक है जी, तो गवर्नमेंट के इंस्टीट्यूट हैं तो यहाँ पे आपको जो जेन्यून क्वेरी है तभी आप फ़ोन लगा के पूछ लेना। ठीक है जी, नेक्स्ट बात करते हैं सिलेक्शन प्रोसेस कैसे रहेगा, आपका सिलेक्शन यहाँ पे कैसे रहेगा। तो फर्स्ट इनिशियली स्क्रीनिंग कैसे रहेगी, आपके डॉक्यूमेंटेशन के हिसाब से आपकी रिक्वायरमेंट जो है वो क्वालिफिकेशन, एसेंशियल क्वालिफिकेशन फुलफिल कर पा रहे हैं नहीं कर पा रहे हैं, आपका एक्सपीरियंस फुलफिल कर पा रहे हैं नहीं कर पा रहे हैं, इस हिसाब से आपको इनिशियली जो है यहाँ पे स्क्रीनिंग होने वाली है। सेकंड क्या होगा, देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है the second stage will be personal interview of candidate who application form has be successfully verified almost the found the suitable requirement based on the candidate का performance. Personal interview candidate will be shortlisted for appointment as a issue of suitable candidate order on the merit. तो नेक्स्ट आपका मेरिट जो इंटरव्यू होगा, इंटरव्यू के बेसिस पे अगर आप सेलेक्ट होते हैं तो आपको फर्दर फिर जो है सेलेक्ट किया जाएगा, शॉर्टलिस्ट किया जाएगा। ठीक है जी, अब जब जैसे ही आपका शॉर्टलिस्ट हो जाता है तो फिर सारी आपकी मार्कशीट है, डॉक्यूमेंट है, हार्ड कॉपी है, वो सारा सब कुछ आपको जमा करा के आगे फर्दर प्रोसेस करना पड़ेगा। चलिए, ये थी इसकी पूरी डिटेल। और लास्ट में हम बात करते हैं, देखिए यहाँ पे ये इसका क्या है, फॉर्म है, जो ऑफिशियल फॉर्म है इसका, pharmaceutical medical bureau, medical device bureau of India. यहाँ पे आपका कैंडिडेट का नेम, फादर नेम वगैरह सब कुछ आपको भर के, आपका रिसेंटली पासपोर्ट साइज फोटो, जो भी आपकी एसेंशियल क्वालिफिकेशन है, वर्क एक्सपीरियंस है, टोटल एक्सपीरियंस है, वो सारा करके सिग्नेचर करके आपको यहाँ पे सेंड कर देना है। चलिए, तो इसकी पीडीएफ लिंक मैं डायरेक्टली डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। आप प्रॉपर वे में इसको चेक करें, कहाँ कहाँ आप सूट हो पा रहे हैं, कौन से डिपार्टमेंट पे आप सूट हो पा रहे हैं, मैं एलिजिबल हूँ या नहीं हूँ, वो सारा देख देखा के ही आप यहाँ पे फॉर्म को अप्लाई करें। Official Website की लिंक भी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। जैसे कि आप देख पा रहे हैं, भारतीय जन औषधि योजना के तहत फार्मास्यूटिकल मेडिकल डिवाइस ब्यूरो में ये वैकेंसी है, ठीक है। और लास्ट में इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं लिंक दे दूंगा। चलिए, और एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, देखिए आज तेरह छः दो हज़ार बाईस डेट है और एसएससी फार्मासिस्ट की जो वैकेंसी आई थी सबसे बड़ी, इसकी आज लास्ट डेट है। तो जितने भी कैंडिडेट अभी भी रह गए हैं, रिमेनिंग है, देखिए काफ़ी सारे स्टूडेंट का बाद में मैसेज रहता है, सर मुझे पता ही नहीं था डेट चली गई। तो मैं हर वीडियो, मैंने तीन से चार वीडियो में कंफर्मली आपको बता दिया है लास्ट डेट निकल जाएगी। अगर कोई रह गया है तो प्लीज़ फॉर्म भर दे, क्योंकि गवर्नमेंट की परमानेंट जॉब फार्मासिस्ट रिगार्डिंग अभी भी किसी स्टूडेंट को पता नहीं है तो इस वीडियो के एंड में, एंड स्क्रीन में आपको एसएससी के रिगार्डिंग वीडियोस मिलेंगे, आप उसको इंक्वायरी लेके ले सकते हैं। आज रात बारह बजे, ग्यारह बजे तक ही उसकी लास्ट डेट है। चलिए, तो इसके भी लिंक मैं दे दूंगा और साथ में इस वीडियो के एंड में इधर एसएससी वाले जो वीडियो हैं वो भी चल जाएंगे। चलिए, कैसा लगा वीडियो जरूर बताएं कमेंट सेक्शन में, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Pharma regarding news update, vacancy update, video lectures के लिए कीप वॉचिंग, स्टे ट्यून्ड।